Hey everyone, welcome to my YouTube channel. कहते हैं कि एक लेडी अपनी लाइफ में सबसे ज़्यादा खुश तब होती है जब वो माँ बनने वाली होती है। ये एहसास सच में बेहद ख़ास होता है। दोस्तों, जैसे ही हमें पता चलता है कि हम माँ बनने वाली हैं, तब से ही कई तरह के कन्फ्यूजन और सवाल हमारे दिमाग में आने शुरू हो जाते हैं। जैसे मैं कब प्रेग्नेंट हुई, मैं कितने वीक्स प्रेग्नेंट हूँ, बेबी डिलीवरी कब होगी, उसकी सही डेट क्या है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो उन्हीं सब सवालों के जवाब आज मैं इस video में आपके लिए लेकर आई हूँ। आप मेरे साथ इस video में एंड तक बने रहिए। आशा करती हूँ कि जानकारी आपको काम आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। जब वीक्स की calculation की बात की जाए तो वीक्स की calculation आपके पिछले महीने के पीरियड्स की पहली डेट से स्टार्ट हो जाती है। तब से आप वीक्स को कैलकुलेट करना शुरू कर सकते हैं। यानी कि जब आपके पीरियड्स मिस होते हैं और आप कंफर्म होती हैं कि आप प्रेग्नेंट हैं, तो आपकी pregnancy चार से छः हफ्ते पुरानी हो चुकी होती है। Pregnancy कंफर्म कैसे करें, इसके लिए आप इस आइकन पर प्रेस कर सकते हैं और मेरी एक सेपरेट video है जिसमें आप चेक कर सकते हैं कि आप कैसे कंफर्म करें कि आप प्रेग्नेंट हैं। चलिए इसे एक एग्जाम्पल से समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको लास्ट पीरियड्स पिछले महीने की अठारह तारीख को आए थे, तो इस बार जब आपके पीरियड्स मिस हुए हैं तो पिछली अठारह तारीख से इस मंथ की अठारह यानी कि फोर वीक्स, और जब आपको pregnancy कंफर्म हुई है, मान लीजिए वो डेट अट्ठाईस है, तो फोर वीक्स पिछले महीने से इस महीने के और दस दिन आपके पीरियड्स मिस हुए हैं, यानी कि तीस दिन और दस दिन चालीस दिन, यानी कि आपको चालीस दिन बाद कंफर्म हुआ है कि आप प्रेग्नेंट हैं और आपकी pregnancy चालीस दिन पुरानी हो चुकी है। उम्मीद करती हूँ कि अब आप अपनी pregnancy के वीक्स को आसानी से कैलकुलेट कर पाएंगी। और अब बात करते हैं हमारा अगला कन्फ्यूजन कि बेबी के डिलीवरी का आइडियल टाइम क्या है और आप बेबी कब डिलीवर करेंगी। चलिए, यूँ तो डॉक्टर्स की माने तो बेबी की डिलीवरी का आइडियल टाइम 39 वीक्स या 280 डेज़ का होता है। ऐसा माना जाता है कि 39 वीक्स में बेबी पूरी तरह से डेवलप हो जाता है और इसी के हिसाब से आपको delivery date भी दी जाती है। पर ये रेंज 37 वीक्स से 41 वीक्स तक हो सकती है। तो यानी कि अगर आपको 37 वीक्स पूरे हो गए हैं तो आपको डिलीवरी बैग तैयार कर लेना चाहिए। अगर ये जानकारी अच्छी लगी हो तो Like का बटन ज़रूर हिट करिएगा। आप इस video को उन्हें ज़रूर शेयर करिएगा जिन्हें इनकी ज़रूरत है। Subscribe करके बेल आइकन को भी दबाइएगा, इससे जब भी मैं आपको कोई नया video अपलोड करूंगी तो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा। Pregnancy से जुड़ी और कोई जानकारी के लिए आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। फिर मिलूंगी जल्दी ही एक नए video के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए। Bye bye.